हम बनाएँगे aloo parwal curry सबसे इजी सबसे आसान तरीके से, वो भी दो सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स के साथ जो कि आपके घर में आसानी से अवेलेबल होगा। आज हम इसे विदाउट onion garlic बनाने वाले हैं। पहले तो आप सभी को मेरे चैनल होमीज कुकिंग में बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। चलिए बनाते हैं। पहले हम इसका मसाला रेडी कर लेते हैं। मसाला में मैंने यहाँ पर एक टमाटर, एक छोटा इंच अदरक और दो ग्रीन चिली ले रही हूँ। इसका हम एक स्मूथ पेस्ट बना लेते हैं। अब हम कढ़ाई में डालेंगे तेल। आलू को हम इस शेप में कट करके इसमें फ्राई कर लेते हैं। आलू हमारा हाफ़ फ्राई हो जाए ना, उसे बीच हम डाल देते हैं परवल को। परवल को मैंने इस शेप में कट करके रखी थी और इसे भी हम अच्छे से फ्राई कर लेते हैं जब तक ये गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। अगर आपको मेरी रेसिपी थोड़ी सी भी अच्छी लगी है ना दोस्तों, please like share and subscribe my channel. ज़रूर देखना दोस्तों लास्ट तक। हम कढ़ाई में लेंगे थोड़ा सा तेल, इसमें हम थोड़ा सा जीरा और करी पत्ता का तड़का देंगे। भी अच्छे से चटक जाए ना, उसके बाद ही हम इसमें डाल देते हैं जो टमाटर के पेस्ट हमने बना कर रखे थे। सारे पेस्ट को हम इसमें ऐड कर देंगे और इसे हम अच्छे से उबलने के लिए छोड़ देते हैं। टमाटर डालने के बाद नमक डालना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, इसीलिए मैं यहाँ पर स्वाद अनुसार नमक, थोड़ा सा हल्दी, थोड़ा सा जीरा पाउडर, थोड़ा सा ही धनिया पाउडर, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ और मैं यहाँ पर थोड़ा सा गरम मसाला डाल दूँगी। हम अच्छे से सौते कर लेंगे। लो फ्लेम पे ही हम इसे कुक करेंगे। उसके बाद अब हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे, नहीं तो मसाला जलने के भी चांसेस रहता है। इसीलिए मैं यहाँ पर किसी भी तरह की kaju, मगज, किसी भी तरह की कोई रिच थिंग्स यूज नहीं कर रही हूँ। ये सबसे अच्छा टर्न आउट आएगा आपका, देखना ज़रूर ट्राई करना। तो चलते हैं हमारे फास्ट सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स की तरफ। मैं यहाँ पर ले रही हूँ थोड़ा सा गर्म पानी और इसमें हम डाल देंगे एक टेबलस्पून मिल्क पाउडर, जो कि सबके घर में आसानी से अवेलेबल होता है। मिल्क पाउडर डालने के बाद हम इस स्लरी को थोड़ा-थोड़ा करके इसमें डालेंगे और इसे हम पकने के लिए छोड़ देते हैं। जब इसमें थोड़ा सा पानी और सूख जाए ना, उसके बाद ही हम थोड़ा मिल्क पाउडर और डाल देंगे और इसे हम अच्छे से कुक करेंगे। पानी की जगह यहाँ पर मिल्क पाउडर की स्लरी डालना, देखना कितना टेस्टी बनकर आएगा। अब हम इसी प्रोसीजर को फॉलो करते जाएंगे, थोड़ा-थोड़ा करके ऐड करके इसे अच्छे से सौते करेंगे, अच्छे से भून देंगे। अब हम सारे मिल्क पाउडर पानी को इसमें डाल देते हैं। सोच रहे होंगे कि करी में मिल्क पाउडर कौन डालता है, पर एक बार तो डालकर देखिए दोस्तों, इसका टेस्ट आपको बहुत पसंद आएगा। हमारा ये अच्छे से भून चुका है। अब हम इसमें डाल देते हैं, आपको जितना ग्रेवी पसंद हो उसी हिसाब से आप इसमें पानी डाल देना। हम इसे उबलने के लिए छोड़ देते हैं। थोड़ा सा उबलने के बाद ही हम इसमें डाल देते हैं कसूरी मेथी और इसे भी हम अच्छे से उबलने के लिए छोड़ देंगे। और ग्रेवी थोड़ा सा थिक रख रही हूँ, आपको अगर थोड़ा सा ज़्यादा रनी पसंद है तो आप इसे ज़्यादा मत उबालना। अब हमारा यहाँ पर करी ऑलमोस्ट रेडी हो चुका है, पर यहाँ पर हमारा दूसरा सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स है।
वो भी सभी का घर आसानी से मिल जाता है। तो चलते हैं वो क्या है देखने के लिए। यहाँ पर मैं ले रही हूँ थोड़ा सा नारियल के दूध और एक हाफ नारियल ले रही हूँ और इसका हम अच्छे से दूध निकाल देंगे और इसे हम लास्ट में ही इसमें ऐड करेंगे। जब तक हमें जितना ग्रेवी चाहिए उतना रह जाएगा ना, तब हम इसमें ऐड कर देते हैं। सिर्फ दो मिनट के लिए ही हम इसे उबलने के लिए छोड़ देते हैं। चारों तरफ हम अच्छे से स्क्रब कर देंगे। आपका आलू परवल की करी वो भी विदाउट onion garlic सबसे ही अच्छी सबसे आसान तरीके से बिल्कुल रेडी हो चुका है दोस्तों। पर ज़रूर ट्राई करना, अगर अच्छा लगा है ना बिना कंजूसी के प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर देना। चलते हैं हम सर्व करने के लिए। अब आपका आलू परवल की करी आप देख सकते हो कितना ज़्यादा टेम्पटिंग और सुंदर दिख रहा है। खाने में भी उतना लाजवाब होता है। आप ज़रूर ट्राई करना दोस्तों, सभी को खिलाना, देखना, सभी आपकी तारीफ़ करते हुए नहीं थकेंगे। अब आपका रेडी हो चुका है तो चलते हैं सर्व करने के प्रोसीजर में। अगर वीडियो अच्छा लगा है ना दोस्तों प्लीज़ एक कमेंट ज़रूर कर देना। Thanks for watching my channel.